Hello everyone, welcome to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं Hot Chocolate. सर्दियों का मौसम आ गया है और ठंड बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। गरम गरम पीने का मन तो हर टाइम करता रहता है, तो क्यों ना चाय coffee से हटकर कुछ नया ट्राई किया जाए। आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी Hot Chocolate. तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए होगा 300 सौ एम एल दूध, 30 ग्राम मिल्क कंपाउंड चॉकलेट, ये आपको मार्केट में इजीली अवेलेबल होगी। 80 ग्राम्स हमें चाहिए होगी डार्क चॉकलेट। तो सारे ingredients हमने इकट्ठे कर लिए हैं। अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक पैन में दूध डाल लेंगे। दूध हमने डाल लिया है। अब हम इसे हल्की आंच पर गर्म होने के लिए रख देंगे। जब हमारा दूध हल्का गर्म हो जाएगा उस टाइम पे हमने डार्क चॉकलेट को ऐड कर देना है। डार्क चॉकलेट मैंने ऐड कर दिए, साथ साथ मैंने मिल्क कंपाउंड भी ऐड कर दिया है। अब हमने दोनों चॉकलेट्स को ऐड तो कर दिया है, अब हम इसे मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दूध जो था वो थोड़ा गर्म था तो जो चॉकलेट है वो फ़ौरन ही मेल्ट होना शुरू हो जाएगी। आप देख सकते हैं हल्की हल्की चॉकलेट जो है वो मेल्ट हो गई है। अब हमें इसे खूब अच्छे से मेल्ट कर लेना है। जैसे ही हमारी चॉकलेट अच्छे से मेल्ट हो जाएगी, हमें गैस का फ्लेम हाई कर देना है और एक बॉईल लेकर आना है। जैसे ही चॉकलेट में एक बॉईल आ जाएगा, हम जो गैस का फ्लेम है उसको लो कर देंगे और इसे पाँच से सात मिनट के लिए पकने देंगे। इससे क्या होगा कि हमारी चॉकलेट में एक थिकनेस आ जाएगी। पाँच से सात मिनट हो चुके हैं। अब हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे क्योंकि हमारी Hot Chocolate बनके तैयार हो चुकी है। तो चलिए इसे सर्व करते हैं। ये देखिए गाइस, हमारी Hot Chocolate कितनी थिक बनके तैयार हुई है। बस यही हमें टेक्सचर चाहिए था। लग रही है ना कितनी स्मूथ, कितनी टेस्टी और कितनी चॉकलेटी। हो गया ना आप सबका भी मन। तो जाइए फटाफट से आप सब भी इसको तैयार करिए। इन सर्दियों में आप सबके लिए ये एक बहुत ही यमी ट्रीट है, तो इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। Hot Chocolate बनाने के बाद आप इसके ऊपर थोड़ा सा कोको पाउडर स्प्रिंकल कर सकते हैं या फिर आपके पास चॉकलेट हो तो चॉकलेट को भी क्रश करके डाल सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा लगता है। चॉकलेट चिप्स भी आप स्प्रिंकल कर सकते हैं। तो चलिए इसे बनाइए और मुझे ज़रूर बताइए कि ये आपको कैसी लगी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो please like and subscribe my channel. Thank you guys for the love and support.